साथ संगत जी प्यार से बोलिये साथ संगत अभी अभी दास ने सुना महाराश्टरा बॉम्बे से आये हुए विवेक शौक जी बक्षिश करेंगे तो मन से सवाल उठा के अभी तक पहचान ही नहीं समझ पाए हम अपनी दास को समझी नहीं आपा रहा के चंदीगड के विवेक शौक जी या दिली के विवेक शौक जी या महाराश्टरा मुंबई के विवेक शौक जी ये तो सिर्फ इस जिंदगी के छोटे से सफर में ही हम अपनी कई तरह की पहचान बना लेते हैं असली पहचान तक तो फिर बहुत लंबा सफर हो जाता है मैं कौन हूँ? कहां कहां हूँ? ये अपना अपना पर्स्पेक्टिव है साथ संगत बहुत रिफरेंस दिये जिंदगी में वेदों, गरंथों, शास्त्रों की बातें सुनी और कहीं महात्माओं से सुनी हुई बातों में से कुछ परिभाशाएं बनाई गई लेकिन हर थोड़े समय के पस्चात ऐसा लगता था कि नहीं भाई, वो जो मैं कल तक कह रहा था, वो तो शायद ठीक नहीं था फिर अपने आपको कॉंट्राडिट करता है इंसान, फिर अपने बारे में सोचता है फिर से एक विशलेशन नया होता है, एक नया अनेलिसिस जनम लेता है और फिर लगता है कि समझी नहीं पाया बात को बड़े दावे के साथ जिन सवालों के जवाब देते रहे वो कुछ समय बाद वो जवाब अपने आप ही जूटे साबित हो जाते हैं कुछ समझ में नहीं आता कि मैं क्या हूं, मैं कौन हूं, कहां का हूं फिर साथ संगत, जब ये मन के ख्यालात काबू में नहीं आते तो कहीं जाके कोई एक ऐसा कॉमन फेक्टर निकलता है जो सब परिभाशाओं से उपर होता है और अगर हम ध्यान से सोचें तो सत्गुरु ने हमें पहले दिन से ही उस एक बात से जोड़ा और वो बात है समर्पन सरंडर जब तक समर्पन नहीं होता इनके चर्णों में तब तक मेरी परिभाशा और आपकी परिभाशा अलग-अलग ही होंगे मेरे एंगल से मुझे कुछ दिखाई देगा आपके एंगल से आपको कुछ और दिखाई देगा जाविया ए निगा जिसको कहते हैं एंगल आफ विजन कहते हैं नजरिया कहते हैं अपना अपना पॉइंट अफ व्यू कहते हैं नुक्ता ए निगा कह देते हैं वो सबका अलग-अलग होता है common factor सिर्फ एक होता है और इतनी खूबी के साथ साथ संगत इन्होंने अनेकता में एकता पैदा की है unity in diversity इतनी खूबसूरती से पैदा की है कि हर इंसान को भर्म डाला है कि मैं ही सोच रहा हूँ और जो मैं सोच रहा हूँ वो सही सोच रहा हूँ दास कुछ दिन पहले मुंबई में ही सतसंग में ये बात कह रहा था कि अगर मैं कुछ नहीं सुनना चाहता तो मेरे पास option है कि मैं अपने कान बंद कर लूँ अगर मैं कुछ नहीं देखना चाहता तो मेरे पास option है कि मैं अपनी आँखें बंद कर लूँ लेकिन अगर मैं कुछ नहीं सोचना चाहता तो मेरे पास कोई option है कि मैं कोई ऐसा खिड़की दरवाजा कोई ऐसा ढकन बंद कर लूँ जिस से मेरे दिमाग में थौट ना आए ऐसा नहीं है इसका मतलब मैं मजबूर हूँ जो ये सुझाएगा वो मैं सोचूंगा उसके आने जाने पे मेरी इसने बंदिश ही नहीं रखी फिजिकली भी मेरे हाथ में कुछ नहीं रखा और उसके बाद हम ये सब जानते हैं को वी आर ओल डिरिवन बाइ दे थौट हमारी जिन्दगी को क्या चलाता है हमारा थौट यही कहा जाता है और थौट इसने अपने हाथ में रख लिया तो साथ संगत अब हम ध्यान से देखें कि वो रिमोट जो दूर बैठे ही वालिम उपर कर देता है चैनल चेंज कर देता है वो किसी को दिखाई दे ना दे बटन लगे लगाए रह जाते हैं टेलिविजन के उपर लेकिन रिमोट से ही सब कुछ हो जाता है वो हर चीज का रिमोट जो है वो इनी के हाथ में होता है मुझे लगता है कि क्या थौट आया मेरे दिमाग में या कितना बुरा थौट आ गया वो अच्छा बुरा सही गलत जिसकी परिभाशा मैंने बना रखी है उस पे मेरा कोई अख्तियार ही नहीं कोई दुनिया का इमानदार से इमानदार आदमी साथ संगत ये दावा नहीं कर सकता कि आज तक कभी मेरे जहन में कोई बैमानी का ख्याल नहीं आया और किसी बैमान से बैमान इनसान के लिए हम ये नहीं कह सकते कि इसने जिंदगी में कभी अच्छा ही नहीं सोचा क्योंकि सोच इसके हाथ में है थौट इसके हाथ में है मैं साथ संगत एक ही बात कहके फिर अपना स्थान लूगा क्योंकि अब समय उस वर बढ़ गया है जहां हमें स्टेज से पर्म पुझे सत्गरू बाबा जी से वाशीरवाद प्राप्त करने है लेकिन साथ संगत दास वो बात सिर्फ कहके आप से इजादत चाहेगा कि एक बच्ची ने एक बार दास के साथ कुछ अपने मन के कुछ विचार सांजा किये किसी समस्या से वो बच्ची घरेलू समस्या से गुजर रही थी और बहुत ही विचलित थी कि ये क्यों नहीं हो पा रहा वो जो आराम से हो सकता है वो क्यों नहीं हो पा रहा जब सत्गुरू सब कुछ कर सकते हैं तो फिर क्यों नहीं हो पा रहा ऐसे कई तरह के सवाल जिनका साथ संगत जो भी कुछ जवाब हो सकता था दास ने प्रियास किया समझाने की कोशिश की लेकिन साथ संगत वो बात जब तक ये न चाहें बनती नहीं और जब ये चाहते हैं तो किसी के समझाए बिना भी बन जाती है कुछ दिनों के बाद वो बच्ची रोती हुई कहने लगी मुझे आपसे एक बात करनी है जो आप उस दिन मुझे समझा रहे थे दास की कई समस्याओं का वो हल समझ में आ गया उसने एक बात कही उसने कहा कि भईया मैं कल टेलिविजिन पर डिसकवरी चैनल में एक कार्यकरम देख रही थी ध्यान दीजिएगा साथ संगत खास बात है सुनिएगा कि डिसकवरी पर मैं एक चैनल पर एक कारेकरम देख रही थी उसमें मैंने देखा कि छोटा सा एक भेड का बच्चा एक कांटे वाली तारों का जो गुच्छा जिसको हम बॉब वायर्ज कहते हैं उसके बीच में कहीं फस गया बढ़ता बढ़ता कहीं आगे निकल गया बीच में जाके फस गया अब वो बच्चा तरब रहा है छोटा सा बच्चा है उसको चारों तरफ से वो कांटे चुब रहे हैं और वो बाहर निकलने के लिए थोड़ा सा भी हिलता है तो उसकी चीख निकल जाती है क्योंके कांटे चारों तरफ है और उस भेड के बच्चे का जो मालिक है वो वहाँ पहुंचा आया उसने देखा लेकिन उसने उस बच्चे को निकाला नहीं उसने मौइना किया वो वापिस गया उसने एक कैंची जैसे कुछ कटर लेकर आया और पीछे से कहीं से उसने वो तारें काटनी शुरू की वो धीरे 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 उन तारों को काट रहा है बच्चा अभी भी तड़प रहा है कांटों की तारों के बीच में फसा है और वो तारें काट रहा है दस पंद्रां बीस मिनट आदा घंटा जो भी लगा क्योंके वो मालिक जानता था कि अगर इस बच्चे की पुकार सुनके मैंने इसी तरह से इसको वापिस खेंच लिया तो इसकी सारी चमड़ी छिल जाएगी वो इसके हक में नहीं होगा वो मालिक तारें काट के रास्ता बना रहा है और रास्ता बनाने के बाद जब वो रास्ता बन गया तो उसने आराम से उस बच्चे को वहां से बाहर निकाल लिया और उस बच्ची ने ये बात सुना के रो रो के ये बात कही कि मैं बाबाजी से माफी मांगना चाहती हूँ कि मेरे मन में ये विचार क्यों आया कि सचे पादशा तो कर सकता है तो कर क्यों नहीं रहा क्या पता ये कहां कहां से तारें काट के मेरे लिए रास्ता बना रहा है क्या पता कि मेरे कहने पर अगर ये मुझे उसी वकत खेंच ले तो मेरी चमडी छिल जाए साथ संगत ये मेरे मन के विचार मुझे मजबूर कर देते हैं गिला करने के लिए शिक्वा करने के लिए कि तू तो सब कुछ कर सकता है पिर करता क्यों नहीं इसे करने तो दें इसे इसके ढंग से करने तो दें ये कर रहा है और इससे बेहतर यकीन कीजिए कोई नहीं कर सकता बक्षिश करो साथ संगत आप आशीर वात दो कि इन पर विश्वास रखने का परपस ही ये है मकसद ही ये है और सबूत भी यही है कि जो ये कर रहा है जैसे कर रहा है और जब भी कर रहा है मैं मान सकूँ मैं इसके भाणे में रह सकूँ मैं इस बात पर यकीन कर सुझू कि सच्चे पाथशा जो तू कर रहा है उससे बहतर तो हो नहीं सकता और अगर तू नहीं कर रहा तो कोई कारणी होगा कि नहीं कर रहा साथ संगत सुखमनी साहब की वो लाइन आती है डैडी हमारे जरूर वो जिकर किया करते थे कि इस्ते होए सो ना ही बुरा औरन कहो किने किछ करा कि जो इस्ते होता है इसके हाथों होता है वो तो बुरा होता नहीं और आप बता दो किसके अलावा और कोई कर रहा है अगर यही कर रहा है तो फिर तो अच्छा ही हो रहा है दास तो यही आप से आशीरवाद मांगता है अंत में किर्पा करो इस सारी बात के बाद तो जहन में यही ख्याल आता है कि दुनिया में अगर मुझे कोई भी चीज बुरी लग रही है या मैं किसी चीज के बारे में कह रहा हूँ कि भाई साब जी ये तो बड़ा गलत हो रहा है ये सही नहीं हो रहा तो कहीं नहीं मैं मैं बनाने वाले कि निन्दा कर रहा हूँ अगर एक फिल्म के बारे में मैं कह देता हूँ कि यह फिल्म अच्छी नहीं है तो फिल्म का क्या कजूर है बनाने वाले को फिल्म बनानी नहीं आई मैं मेकर की तारीफ या मेकर की निंदा कर रहा हूँ इसी तरह साथ संगत रचना की की हुई बुराई रचनहार की बुराई है रचना की की हुई तारीफ रचनहार की तारीफ है आज के बाद आप से साथ संगत यही दौा मांगता हूँ कि दुनिया में कुछ भी बुरा नहीं है मुझे लगता है तो कहीं न कहीं मेरी समझ का फर्क है साथ संगत आओ इन पे वो विश्वास बन जाए कि जो तुद भावे साई भलीकार तु सदा सलामत निरंकार साथ संगत प्यार से भोलिए धन्नंकार